नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम जानेंगे कि अगर आपके पास samsung का फ़ोन है तो आप इसके अंदर स्क्रीन सेवर कैसे लगा सकते हो, आइए जानते हैं। यहाँ पे आपको सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है, सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम होगा डिस्प्ले। डिस्प्ले में जाइए, यहाँ पे आपको नीचे आना है, यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक ऑप्शन स्क्रीन सेवर। आप इसे ओपन करें, आपको ये मिल जाएगा। पर अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आना है। फिर से ऊपर आपको सर्च करने के लिए मिल जाएगा, आप इस पर सर्च करोगे स्क्रीन सेवर तो शायद आपके पास आ जाएगा। तो यहाँ पे हम स्क्रीन सेवर सर्च करते हैं पूरा, तो ये आ चुका है। और हमने और यहाँ पे स्क्रीन सेवर फिर से आ चुका है, हम इसे ओपन करते हैं और उसी पेज पे हम पहुँच गए हैं। यहाँ पे स्क्रीन सेवर लगाने के कई तरीके हैं, आप कलर लगा सकते हो, यहाँ पे कलर के लिए सिलेक्ट कर रखा है, प्रीव्यू कर सकते हो कि कैसे दिखे यहाँ पे, तो कुछ ऐसा दिखाई देगा। अभी यहाँ पे कलर आएंगे, चेंज होते रहेंगे। फ़ोटो लगा सकते हो, फ़ोटो टेबल लगा सकते हो, या कोई सिंगल फ़ोटो आप ऐड कर सकते हो। कई सारे यहाँ पे दे रखे हैं, पर यहाँ पे हम कलर लगाएंगे और बैक कर देंगे। तो ऐसे लग चुका है और ऐसे आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं किसी और वीडियो में।